गुड इवनिंग, नमस्कार, प्रणाम, जय हिंद। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद करता हूं सारे लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। और जैसा आप सबको पता है दोस्तों कि रोजाना सुबह पांच बजे और शाम को चार बजे मैं आप सभी के साथ रीजनिंग के विषय को लेकर मुखातिब होता हूं। लेकिन आज इस वक्त आने के पीछे की वजह आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं कि Bihar पुलिस के अंदर अवर सेवा आयोग में आ, कुछ और सब इंस्पेक्टर के लिए वैकेंसीज देखने को मिली है, जिसकी फॉर्म फिलिंग आज यानी कि चार तारीख से शुरू हो रही है। तो मैं डिटेल में आपको इस फॉर्म फिलिंग के बारे में बता देता हूं, पूरी जानकारी मैं आपको दे दूंगा। आप अगर सुनना चाहते हैं तो देखो हर एक चीज को। जैसा आप देख पा रहे हैं कि W W W dot B P S S C B I H dot N I C dot in पर आपको इसकी पूरी डिटेल मिलेगी। मैं ऑफिशियल साइट पर आपको लेकर जाऊंगा, लेकिन यहाँ पर ये लिखा हुआ ऑनलाइन आवेदन प्राप्त की जो अंतिम तिथि है वो चार बारह दो हज़ार तेईस है। मतलब कि आपकी जो चार दिसंबर है, चार दिसंबर तक आप इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आज चार नवंबर से लेकर चार दिसंबर तक किस किस में वैकेंसीज आई हुई हैं, तो यहां पर लिखा है सब इंस्पेक्टर प्रोविजन के अंदर वैकेंसीज आई हुई हैं जो एवं निगरानी विभाग में। वहीं Bihar सरकार में आपकी जो पुलिस सब इंस्पेक्टर है उसकी वैकेंसीज आई हुई हैं। तो दोनों पर आई हैं, एक निगरानी विभाग के अंदर और एक आपकी नॉर्मल पुलिस विभाग के अंदर भी वैकेंसीज आई हुई हैं। चलिए चर्चा कर लेते हैं इस पर क्या क्या है, इसमें क्या क्या दे रखा है। तो दो तरीके की इसमें वैकेंसीज आपको दिख रही होंगी। एक आपको दिख रही है सब इंस्पेक्टर प्रोविजन के अंदर जो लेवल सिक्स के साथ जाती है, जो तिरसठ वैकेंसीज हैं, तिरसठ नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। वही पुलिस सब इंस्पेक्टर जो आपकी विजिलेंस होती है उसके अंदर एक वैकेंसी रखी गई है। ठीक है, चलो। और इन पदों पर नियुक्ति हेतु जो परीक्षा प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी और उसके बाद इसके बारे में जानकारी आगे भी दे रखी है, काफी कुछ है डिटेल। मैं अभी एज वगैरह पर बता बात कर लेता हूं आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है उक्त पदों पर चयन के लिए Bihar पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्त किया जाएगा। एक अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जा सकता है। आवेदन पत्र भरने के क्रम में अभ्यर्थी को पद के प्राथमिकता के विषय में पूछा जाएगा। देखो दो वैकेंसीज हैं, आपने देख लिया, तो दोनों में से किसको आपको प्रेफरेंस देनी है? ऑब्वियसली जिसमें आपके तिरसठ वैकेंसी आप उसी के साथ प्रेफर करेंगे तो उसको नंबर एक और बाकी को नंबर दो पे रख सकते हैं। ऐसा नहीं कि दोनों के लिए भर रहा हूं सर, ये भी फॉर्म भर दूं ये भी फॉर्म भरना, एक ही फॉर्म भरना है, दोनों को प्रेफरेंस देना है। आ, बोलोगे तो फॉर्म फिलिंग में अलग से दिखा दूंगा, परेशान मत होना, फॉर्म फिलिंग पर अलग वीडियो कर दूंगा डिटेल, ठीक है, परेशान मत हो, फॉर्म फिलिंग करवा दूंगा अलग से। इसमें आगे क्या क्या दे रखा है उस पर चर्चा कर लेते हैं कि मद्य निषेध जो उत्पाद एवं निबंधन विभाग होता है Bihar सरकार में, अवर शिक्षा के तहत उस पर निगरानी विभाग वगैरह में नियुक्ति पद हेतु ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके बारे में पूरी डिटेल में यहाँ पे चर्चा की गई है कि क्या क्या है, क्या क्या चीजें हैं, वो सारी चीजें इसमें दे रखी हैं। फिर आता है आवेदन के लिए पात्रता, जहाँ जो आपको सबसे ज्यादा जाननी है कि सर एज क्या है एंड ऑल। तो योग्यता के बारे में बोला गया है कि योग्यता ये कहती है कि एक आठ दो हजार तेईस मतलब एक अगस्त दो हजार तेईस को किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विद्यालय से आपने क्या कर रखा हो, आपने ग्रेजुएशन मतलब अपनी हम जो ग्रेजुएशन कहते हैं स्नातक की परीक्षा को पास कर रखा हो। तो वो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया स्नातक की परीक्षा आप पास होनी चाहिए। तो ये दसवीं और बारहवीं वालों के लिए नहीं है। अगर कोई टेंथ बेस पे पूछ रहा है कि सर मैं दसवीं कर रखी भर दूंगा, नहीं, बारहवीं कर रखी भर दूंगा, नहीं। तो अगर मैं बात करूं तो आप कौन से होने चाहिए, आप कंप्लीटली ग्रेजुएट होने चाहिए, तभी आप इसको भर पाएंगे, ठीक है।
आगे आगे अभी बात कर लेते हैं, थोड़ा सा वेट मेरे लाल, ठीक है। आगे उसके बाद में आता है उम्र सीमा। उम्र सीमा की गणना भी एक एक आठ दो हजार तेईस से की जाएगी। एक आठ दो हजार तेईस से गणना करनी है। कितनी होनी चाहिए उम्र? उम्र में साफ साफ दे रखा है कि आपकी जो उम्र है वो जो आपकी सामान्य अभ्यर्थी है उनके लिए जो उम्र बोली गई है वो क्लियरली यहाँ पर मेंशन की गई है, कम से कम बीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम सैंतीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। कितनी होनी चाहिए? कम से कम बीस साल की एज हो आपकी और ज्यादा से ज्यादा सैंतीस साल की एज आपकी होनी चाहिए। वहीं अगर हम बात करें महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र बीस साल और अधिकतम उम्र चालीस साल है। किसके लिए? जनरल कैटेगरी, जो सामान्य श्रेणी से आते हैं, जो जनरल वाले होते हैं उनके लिए। वहीं जो लोग आपके ओबीसी से आते हैं, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के आते हैं, उनके लिए 20 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष, मतलब 3 साल का रिलैक्सेशन उनको देखने को मिलता है। वहीं जो अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों से आते हैं उनके लिए 42 साल, मतलब 5 साल का एज रिलैक्सेशन जो नॉर्मल चलता है, 3 साल का ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए 5 साल का, वही एज रिलैक्सेशन इसमें देखने को मिलता है। वहीं Bihar Bihar के वैसे सरकारी सेवकों को उच्च उच्चतर वेतन के मतलब बारे में बात करी गई है और यहाँ पर यह बोला गया है कि जो भी लोग पहले से Bihar के किसी ना किसी उसमें संगठन में काम कर रहे हैं तो उनको पाँच साल की एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहां पर आगे मैं आपको बताता हूं पहले, हाँ, जो Bihar से बाहर के विद्यार्थी हैं अगर वो लोग फॉर्म को फिल करने जाओगे तो आपको पता होगा ये चीज कि जब राज्य से बाहर का कोई विद्यार्थी आवेदन करता है तो उसको ऑटोमेटिकली जनरल की कैटेगरी में माना जाता है। तो आप अपने आप को फिर ओबीसी या एससी एसटी में काउंट मत करवाना। अगर आप Bihar के नहीं है तो आपको ओबीसी में ही माना जाएगा, सॉरी जनरल में ही माना जाएगा, ठीक है। फिर आप सामान्य कैटेगरी के तहत ही जाएंगे। फिर ऊंचाइयों के बारे में बताया गया कि लंबाई कितनी, सामान्य हाइट कितनी चाहिए, तो जो जनरल कैटेगरी वाले हैं और जो ओबीसी वाले हैं उनके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट चाहिए। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट चाहिए किसको? जनरल कैटेगरी के लिए और जो आपके ओबीसी कैटेगरी वाले आते हैं उन दोनों के लिए। वहीं अगर मैं सेकंड पे बात करूं तो जो आपके एससी एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 160 सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई, 160 सेंटीमीटर क्लियर हो रही है हाइट। एक सौ पैंसठ की जनरल के लिए और ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर, पांच साल का पांच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन उनको मिल जाएगा। फिर वही अगर हम बात करते हैं सेम चीज आती है महिलाओं के लिए, तो महिलाओं के लिए जो हाइट मांगी गई है वो 155 सेंटीमीटर मांगी गई है, 10 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन महिलाओं के लिए है। वहीं चेस्ट सिर्फ पुरुषों की होगी तो चेस्ट जो नॉर्मल होनी चाहिए वो इक्यासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। जब आप एक्सपेंड करते हो, फुला देते हो तो छियासी सेंटीमीटर, तो पांच सेंटीमीटर का आपका रिलैक्सेशन उसमें जो एक एक्सपेंशन होना चाहिए वो होना चाहिए। वहीं अगर हम बात करें जो लोग ये जनरल कैटेगरी ओबीसी के लिए, वहीं जो एससी एसटी से बिलोंग करते हैं उनका नॉर्मल कैटेगरी में 79 मतलब उन्यासी सेंटीमीटर का सीना होना चाहिए, फुलाने के बाद चौरासी हो जाना चाहिए, पांच सेंटीमीटर मतलब दो सेंटीमीटर का एससी एसटी के लिए क्या मिले रहेगा, रिलैक्सेशन रहेगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो महिलाओं के लिए चेस्ट नहीं होता, वो आप सबको पता होगा। वजन जो होगा वो मिनिमम बोल रखा है कि 48 किलो तो होना चाहिए, 48 से कम वाले को नहीं लेंगे, तो 48 किलो होना ही चाहिए, 48 से ऊपर ही वो 20 साल के हो गए तो ऑब्वियसली चीजें 50 55 60 पे रहे होंगे कम से कम भी, तो ठीक है। फिर नियुक्ति की प्रक्रिया आती है कि क्या क्या प्रक्रिया होगी, तो पहले लिखित प्रतियोगिता होगी और लिखित परीक्षा के अंदर क्या क्या होगा उस पर बात करते थे। लिखित परीक्षा में दो चरण होंगे, एक पहला चरण होगा, एक दूसरा चरण होगा, दो चरण होंगे लिखित परीक्षा के अंदर। अगर हम बात करें कैसे कैसे होगा? पहला चरण क्या कहता है? पहला चरण ये कहता है कि भाई पहला एक पेपर होगा आपका दो घंटे का, जिसमें सौ क्वेश्चन आएंगे। दो घंटे का एक पेपर होगा, पहले चरण के अंदर सौ क्वेश्चन आएंगे, दो सौ नंबर के होंगे। और उसमें क्या क्या हो, उक्त में सामान्य ज्ञान एवं सामाजिक जितने भी आपके समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, मतलब जीए वाला पोर्शन इसमें देखने को मिलेगा। इसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। मतलब कम से कम इसमें 30% अंक आपको प्राप्त करने हैं, किसके लिए? सेकेंड चरण के लिए। दूसरे चरण में एंट्री करने के लिए आपको कम से कम कितने करने हैं? आपको 30% अंक प्राप्त करने होंगे पहले चरण के अंदर, मतलब 200 में से 60 नंबर आपको प्राप्त करने होंगे। उसके बाद प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों के 20 गुना सफल विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। अच्छा ठीक है, तो देखो तो आप ये मत समझना 60 पे पास हो जाओगे। जितनी भी वैकेंसीज हैं, चौसठ है, चौसठ का 20 गुना, चौसठ का 20 गुना कितना हो जाएगा? 1280। तो 1280 लोगों को क्वालिफाई करवाया जाएगा, ये क्लियरली इन्होंने साफ साफ बोल रखा है। उसके बाद आगे की तरफ बात करते हैं, फिर द्वितीय चरण। द्वितीय चरण में क्या होगा? द्वितीय चरण में आपका जो आएगी प्रारंभिक में जो सफल विद्यार्थी होंगे उनको द्वितीय चरण की तरफ लेकर जाया जाएगा। द्वितीय चरण के अंदर जो होंगे वो क्या होंगे? देखो यहाँ पे क्लियरली देखा गया था कि अंक प्राप्त करने वाले अनिवार्य घोषित कर दिए जाएंगे, सामान्य हिंदी पत्र का प्राप्तांक मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा, ठीक है। फिर द्वितीय पत्र सामान्य अध्ययन का होगा, सामान्य विज्ञान होगी, नागरिक शास्त्र होगी, भारतीय इतिहास होगा, भारतीय भूगोल होगा, गणित होगा और रीजनिंग होगी। तो मतलब जीए, जीएस और अगर हम बात करें तो मैथ और रीजनिंग, ये चार सब्जेक्ट आएंगे। जीए, जीएस, मैथ और रीजनिंग, ये चार विषय इसके अंदर देखने को मिलेंगे आपको। और चारों विषय के अंदर जो पेपर मिलाकर होगा 200 नंबर का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन होंगे इसके अंदर भी और दो घंटे का समय होगा। दोनों चरणों की परीक्षा में गलत उत्तर के लिए पॉइंट टू अंक, इन्होंने पॉइंट दो नंबर काटने का प्रावधान रखा है, समझ सकते हो। एक बटा पांच की निगेटिव मार्किंग ये लेकर चल रहे हैं। वैसे चार की चलती है, तीन की चलती है, एक बटा पांच की निगेटिव मार्किंग ये लोग लेकर चल रहे हैं। तो एक बटा पांच की निगेटिव मार्किंग रहेगी। मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों के छह गुना, अब जब आपका दूसरा वाला हो जाएगा तो रिक्तियों के छह गुना लोग इसके इसके बाद आगे की तरफ भेजे जाएंगे। फिर तीसरा चरण आएगा जिसमें शारीरिक दक्षता होगी, मतलब जो आपकी जो अभी हमने बताया था हाइट वाइट का पूरा का पूरा मेजरमेंट होगा, हाइट वगैरह मेजर की जाएगी। उसके बाद आपकी दौड़ होगी। दौड़ कितनी है? दौड़ पुरुषों के लिए है कि एक मील की दौड़ होगी, एक दशमलव छह किलोमीटर जिसको बोलते हैं हम, और वो छह मिनट तीस सेकंड में करनी होगी, जो नॉर्मली सारी की सारी पुलिस वगैरह की वैकेंसीज में होती है। छह मिनट तीस सेकंड में आपको एक दशमलव छह किलोमीटर की दौड़ दौड़नी है। वही महिलाओं के लिए वही दौड़ जो होगी वो आपको एक किलोमीटर की दौड़ हो जाएगी और समय रहेगा छह मिनट का। तो महिलाओं के लिए एक किलोमीटर की दौड़ होगी, छह मिनट के अंदर दौड़नी होगी। उसके बाद ऊंची कूद होगी। सभी कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम चार फीट की जो ऊंची मतलब ऊंची कूद एक करवाई जाएगी। चार फीट से कम कूदने वाले पुरुष अभ्यर्थी को असफल, मतलब आपको ऊंची कूद कूदनी है चार फीट तक की, चार फीट की आपको ऊंची कूद कूदनी होगी। वहीं महिलाओं के लिए रहेगी तीन फीट, लड़कियों के लिए तीन फीट रहने वाली है, लड़कों के लिए चार फीट रहने वाली है।
आ, उसके बाद आता है लंबी कूद। फिर लंबी कूद होगी जिसमें आपको 12 फीट तक की आ, कम से कम, मतलब 12 फीट से कम कूदने वाले तो असफल हो जाएंगे, तो 12 फीट की आपको लंबी कूद मारनी है लड़कों को, लड़कियों को 9 फीट की लंबी कूद मारनी है। फिर गोला भी फिंकवाया जाएगा भाई, ये तो बहुत मतलब पूरा एक टिपिकल आप कह सकते हो फिजिकल इसमें कंडक्ट करवाया जा रहा है, जैसे एथलेटिक्स का करवाया जाता है। इसमें सभी कोटि के पुरुषों के लिए सोलह पाउंड का एक गोला मिलेगा और सोलह पाउंड का आपको गोला जो होगा वो सोलह फीट फेंकना होगा, सोलह पाउंड के गोले को सोलह फीट तक फेंकना होगा। वहीं अगर हम बात करें उस चीज को महिलाओं के लिए, तो महिलाओं का बारह पाउंड का वो गोला होगा जिसको उनको दस फीट के लिए फेंकना होगा, ठीक है, दस फीट तक फेंकना होगा। उसके बाद नियत समय में पुरुषों के छः मिनट तीस सेकंड में महिलाओं के लिए छः मिनट में दौड़ पूरी करनी है, ठीक है, ऊंची कूद लंबी कूद ये सब हो जाएगा। उसके बाद आता है मेधा सूची एवं नियुक्ति के अनुशासन, मतलब उपरोक्त पदों पर नियुक्ति होने के लिए चयन अंतिम रूप से सफल विद्यार्थियों को मेधा सूची के मुख्य लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर एक आपकी फिर क्या करा जाएगा, मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और मेरिट लिस्ट के आधार पर आप सबको फिर फाइनली उसमें रखा जाएगा। फिर ये आपकी वही शैक्षिक योग्यता समान होने की दशा में अभ्यर्थियों की वरीयता नहीं, मतलब जो होगी उनके दसवीं बोर्ड के आधार पर की जाएगी। मान लो किसी की क्वालिफिकेशन सेम है, नंबर सेम आ रहे हैं, तो उसके आधार पर उनकी टेंथ क्लास की जो परसेंटेज है उस पर निकाल दिया जाएगा। वो एक बेसिक डिटेल दे रखी है। आ, ये यहाँ पर कुछ पदों की संख्या है कि किस किस में कितने पद आपके सामने रहेंगे, ये आप देख सकते हैं कि आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है, मतलब कि जो आप लोग बोलते हैं ईडब्ल्यूएस, उसके लिए छः वैकेंसी हैं और यहाँ पर दो वैकेंसी है महिलाओं में, लड़कों में छः, लड़कियों में दो। वहीं जो जनरल रहेंगे उनकी सत्ताईस वैकेंसी है और नौ वैकेंसी है लड़कियों में। और जो आपकी अनुसूचित जाति ओबीसी से बिलोंग करेंगे, आ, मतलब जो आपका एस सी एस टी से बिलोंग कर रहे हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दस वैकेंसी, यहाँ पे चार वैकेंसी है, यहाँ पिछड़ा वर्ग की भी दे रखी है। तो ये अलग अलग कैटेगरीज वाइज वैकेंसीज को इन्होंने दिया है। सामान्य प्रशासन के आधार पर इन्होंने बोला है कि अट्ठारह दो दो हज़ार सोलह के आलोक, मतलब ये तो पुराना एक प्राप्तांक के बारे में जानकारी दी गई है। फिर कुछ और आपको इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपके काम की हो वो मैं आपको दिखा दूं। चिकित्सा वगैरह वही है, मेडिकल आपका कंडक्ट कराया जाएगा। उसके बाद ये ऑनलाइन ऑनलाइन एग्जाम, हाँ ऑनलाइन एग्जाम के बारे में जानकारी दे रखी है, मैं आपको बता दूं कि कहां से आप इसको फिल कर सकते हैं। तो ये है आपकी, अगर हम बात करें तो जस्ट कहाँ गई भाई, Bihar वाली आपकी मैं साइट पर आपको लेकर चलता हूँ, वन सेकेंड है ना। ये आपकी बीपीएससी वाली साइट है, आप आगे देख पा रहे होंगे। ये आपकी पूरी बीपीएससी की साइट है जो आपको दिख रही है, बीपीएससी BP triple S double S C और dot B I H dot N I C dot in. इस साइट के ऊपर जब आप जाते हैं तो इस साइट पर आपको देखने को मिलेगा ये पूरा डिटेल, Bihar पुलिस के बारे में कंप्लीट जानकारी इसमें दे रखी है, प्रोविजन डिपार्टमेंट के बारे में जानकारी इसमें दे रखी है, वो सारी की सारी चीज़ें इसमें दे रखी है। अब इसमें अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा है चार दस को, apply online for the police sub inspector in home, है ना, department government of India Bihar का, वो सारी की सारी जानकारी दे रखी है। प्रोविजन डिपार्टमेंट के बारे में भी जानकारी दे रखी है। तो आप यहाँ से अपने सारे के सारे फॉर्म्स वगैरह को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने के लिए आपके पास पूरी प्रोसेस इसमें दे रखी है कि किस किस तरीके से आपको जाना है, तो वो सारी की सारी चीज़ों के साथ जाकर आप इजीली इसको अप्लाई कर पाएंगे। ओके, अगर आप बोलेंगे तो फिर मैं आपको अलग से एक पूरा डिटेल वीडियो कर दूंगा फॉर्म फिलिंग का, तो वो लोग वो चीज़ आप मुझे कमेंट में कमेंट करके बता दें, क्योंकि अभी चार दिसंबर तक इसकी फॉर्म फिलिंग चलनी है, तो गलती मत करना फॉर्म भरने में।
आपको चाहिए अगर फॉर्म फिलिंग, आप वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि मैं कल ही इसका वीडियो लेकर आपके साथ जुड़ जाऊंगा। हाँ, उस वीडियो के लिए काम कर सकते हो आप, चाहो तो आपका मन करे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो, ताकि उससे रिलेटेड कोई भी जानकारी आपके लिए लेकर आई जाए तो आपके फोन पर नोटिफिकेशन आ जाए और आप इजीली उसको क्या कर पाओ, क्लास को एक्सेस कर पाओ और आराम से आप उसको देख पाओ। अच्छा, जैसे कल को मैं मान लो किसी भी टाइम फॉर्म फिलिंग लेकर आया तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, पैसे नहीं कटेंगे, फ्री है। दूसरा, अगर आपको यूट्यूब पर क्लासेस भी चाहिए इससे रिलेटेड, आप लोग फॉर्म भर रहे हैं और आपको लगता है कि सर मुझे क्लासेस चाहिए इससे रिलेटेड, देन डेफिनेटली आप मुझे वो भी कमेंट करके बता सकते हो। हम लोग प्लान करेंगे, जो भी टाइम निकल पाएगा उस टाइम में आपके लिए क्लासेस भी अरेंज करने की पूरी कोशिश करेंगे। ओके, तो ये थी जानकारी दोस्तों। क्लासेस के लिए भी आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जब क्लास लाइव हो तो आपके फोन पर नोटिफिकेशन आते रहें। और बाकी कुछ और है नहीं। अब बताओ आ, क्या था, SSC GD पर डिस्काउंट मिलेगा क्या दिवाली? हाँ हाँ बिल्कुल रमेश। तो और कुछ डाउट? महाराष्ट्र वैकेंसी मैंने आपको बताया, और आर्यन आप शायद आए नहीं होंगे, आज मैंने क्लियर किया था कि वो जो वैकेंसी है कंप्लीटली वो पूरी की पूरी प्राइवेट एक अकेडमी के द्वारा निकाली गई है, उसका कुछ भी ऐसे डायरेक्टली कोई रोल नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि आप उसमें अभी आप जाएंगे, फॉर्म फिल करेंगे, एग्जाम क्वालिफाई करेंगे, फिर दो चार लाख रुपए आप उस अकेडमी को देंगे, फिर वो आपकी ज्वाइनिंग की बात करेगी, तो बहुत गलत अलग प्रोसेस है मेरे हिसाब से। रहने दो उसको, फोकस करो बाकी अपनी वैकेंसीज के ऊपर। ओके चलिए, तो thank you so much everyone, और मिलते हैं आगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much Paltan, जय हिंद सभी को, love you all, all the very best.